Hello everyone, welcome to agriculture Adda247। तो बच्चों चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी class. Good evening Arushi, good evening Sushmita, good evening Bhumika, good evening Vishwesh. चलिए शुरू करते हैं। uh, शुरू किया जाए, आज थोड़ा सा हम लोग लेट हो गए हैं, पाँच मिनट। चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Fig and Phalsa. क्या पढ़ने वाले हैं आज हम लोग जो पढ़ेंगे उसमें है आपका Fig और Phalsa। ठीक है, दो क्रॉप एक साथ पढ़ने वाले हैं। क्यों? क्योंकि दो क्रॉप, दोनों क्रॉप छोटी हैं और छोटे होने के साथ साथ जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और उसके साथ साथ आ, क्योंकि आ, समय का भी थोड़ा सा है, हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ेंगे। ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें बनते नहीं हैं, कुछ ही लिमिटेड क्वेश्चंस हैं यहाँ से, तो वो सारे क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, सारी चीज़ें हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। चलिए शुरू किया जाए। एक बार फटाक से आप लोग कमेंट करिए, जल्दी बताइए कि शुरू किया जाए या ना किया जाए। ठीक है, क्या पढ़ने वाले हैं आज हम लोग? Fig और Phalsa पढ़ने वाले हैं। चलिए ठीक है, शुरू करें बच्चों। चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। देखते हैं आज क्या है इंपॉर्टेंट। सबसे पहले पढ़ेंगे Fig। Fig को क्या कहा जाता है? अंजीर कहा जाता है, अंजूर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Fig को अंजीर कहा जाता है। जो इसका वैज्ञानिक नाम है वो है फाइकस कैरिका। और फैमिली जो इसकी होती है वो है आपकी मोरेसी। और ओरिजिन प्लेस है जो साउदर्न अरेबिया। क्या है? साउदर्न अरेबिया भी है। और कहीं कहीं आपको कुछ और भी चीज़ें लिखी मिल सकती हैं जैसे कि मेडिटेरेनियन। आगे हम देखते हैं, ठीक है, क्या ओरिजिन प्लेस है साउदर्न अरेबिया। फाइकस कैरिका आप ध्यान रखेंगे, इमेज आपको दिखाते हैं। ये है आपका अंजीर। क्या है? I think Fig and Phalsa. हाँ बिल्कुल सही बात बच्चों, ये है आपका अंजीर। आपको दिख रहे होंगे फ्रूट्स, बढ़िया फ्रूट्स हैं, काफ़ी अच्छे होते हैं खाने में। क्या होते हैं? बहुत अच्छे होते हैं खाने में। आप लोगों ने ट्राई किए होंगे, नहीं ट्राई किए हैं तो ज़रूर ट्राई करें, काफ़ी अच्छे लगते हैं। चलिए अब आगे चलते हैं, बात करते हैं। Fig was an important food crop for an ancient civilization of the eastern Mediterranean region. ठीक है, ईस्टर्न मेडिटेरेनियन रीजन की बात कर रहा है, यानी कि अगर जियोग्राफिकली देखेंगे तो जो इसका ओरिजिन प्लेस हमने बताया है, क्या साउदर्न अरेबिया जो बताया था, वो इधर उसी के आसपास ही लोकेट होता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई बच्चों, कहाँ लोकेट होता है? तो आप यहाँ से कंफ्यूज मत होइएगा। और ancient civilization of the Mediterranean, यानी कि वहाँ के जो लोग थे उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट फूड क्रॉप थी। It is highly nutritious, क्योंकि इसमें न्यूट्रिशन बहुत पाया जाता है। Valued as a fresh fruit as well as in dried state, the fruit has a laxative properties. ठीक है, ये तो हो गई बेसिक चीजें कि क्या है। ठीक है, क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपका यहाँ पे होता है, ठीक है। चलिए, तो ये सारी चीज़ें हैं, ये आपका बेसिक चीज़ें हैं। अब इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं वो हम आगे डिस्कस करते हैं, क्लाइमेट, सॉइल, और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो हम आज बात करेंगे किसकी, वो आज हम बात करेंगे टाइप की, कितने टाइप होते हैं Fig में और कौन-कौन से टाइप हैं, किनकी, उनकी कौन-कौन सी वैरायटीज़ होती हैं, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ रही होगी कि हम क्लाइमेट और सॉइल के बाद जब हम आगे बढ़ेंगे तो हम बात करेंगे किसकी, टाइप्स की और उनके क्लाइमेट की और उनकी वैरायटीज़ की। तो देखो क्लाइमेट में क्या कह रहा है भैया, क्लाइमेट कह रहा है this is a sub tropical fruit. कैसा फ्रूट है, सब ट्रॉपिकल फ्रूट है, ठीक है। सुमित कह रहे हैं सर मैं क्लास ट्वेल्थ के बाद बीएससी एग्रीकल्चर करने की सोच रहा हूँ, कैसा रहेगा, प्लीज सजेस्ट मी। बहुत अच्छा रहेगा बच्चा, बिल्कुल आप कर सकते हैं। आप चाहे मैथ से हो, साइंस से हो या आप बायोलॉजी से हो, किसी भी स्ट्रीम से हैं, अगर साइंस की किसी भी स्ट्रीम से हैं तो आप बीएससी एग्रीकल्चर कर सकते हैं, ठीक है। आप जिस जहाँ से बिलोंग करते हैं आप वहाँ पे लोकेलिटी में अपने कॉलेजेस के बारे में पता करिए, वहाँ पे आपको एडमिशन्स मिल जाएगा, ठीक है। कह रहा है the sub tropical fruits the optimum temperature for is good growth being 1.5 to 15.5 to 21 degree centigrade, ठीक है। क्या कितना कह रहा है कि 15.5 से 21 डिग्री सेंटीग्रेड सबसे बढ़िया टेम्परेचर होता है किसके लिए, इसकी ग्रोथ के लिए। और जो कंडीशन है वो कैसी है, वो सब ट्रॉपिकल आपका फ्रूट है। However the tree usually has a semi deciduous habit. कह रहा है कि ना तो ये कंप्लीट डेसिडुअस है और ना ही क्या है, ना ही कंप्लीट आपका एवरग्रीन है। सेमी डेसिडुअस की कैटेगरी में रखा गया है, यानी कि ये अपने पत्ते झाड़ता है, मानी कि पत्ते अपने गिराता है, लेकिन सारे पत्ते नहीं गिराता है, इसीलिए इसको किसमें रखा गया है, इसीलिए इसको सेमी डेसिडुअस की कैटेगरी में रखा है। And entered into mild dormancy during October to January. कह रहा है कि माइल्ड डॉर्मेंसी यानी कि हल्की सुसुप्तावस्था में, बहुत हल्की सुसुप्तावस्था में जाता है, कब, अक्टूबर से लेके जनवरी के महीने में, ठीक है। सर स्कोप रहेगा ना जॉब का, देखो बच्चा हर क्षेत्र में स्कोप होता है, ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपकी कैपेबिलिटी कितनी है, आप कितने अच्छे तरीके से सीरियस हैं, आप कितनी मेहनत कर रहे हैं। देखो अगर आप इंटर के बाद किसी भी स्ट्रीम में जाएँगे वहां आप मेहनत करेंगे, जॉब आपको जरूर मिलेगी। अगर आप एग्रीकल्चर में करेंगे वहां भी मेहनत करेंगे तो भी आपको डेफिनेटली जॉब मिलेगी। चलिए कह रहा fruit qualities are also good influence by climate. Climate कैसा है, क्लाइमेट के द्वारा आपकी जो फ्रूट की क्वालिटी है वो कैसी होती है, वो इन्फ्लुएंस होती है। उसके बाद कह रहा है a dry climate with temperature specially at the time of fruit development and maturation produce the best quality Fig. ठीक है, कह रहा है कि ड्राई क्लाइमेट यानी कि जब आपका फ्रूट मैच्योर हो रहा होता है उस टाइम कैसी क्लाइमेट चाहिए, उस टाइम आपकी ड्राई क्लाइमेट चाहिए। ड्राई क्लाइमेट का मतलब है कि जो गर्मी का सीजन होता है, कैसा गर्मी का जो सीजन है, यानी कि मौसम कैसा होना चाहिए, शुष्क होना चाहिए, ह्यूमिडिटी नहीं होनी चाहिए। सबसे बढ़िया मौसम रहता है फ्रूट की मैच्योरिटी के लिए। ठीक है, high temperature like 35 to 38 degree centigrade will result in premature ripening of fruits. Similarly, very low temperature will result in splitting and poor quality fruits. कह रहा है कि भैया अगर आपके हाई टेम्परेचर रहेगा, कितना हाई टेम्परेचर, वो भी कितना, 35 से 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक अगर आपका टेम्परेचर हाई रहेगा तो क्या होगा, result in premature ripening of fruits. कह रहा है कि टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो जो फ्रूट हैं वो प्रीमैच्योर राइप हो जाएंगे, पहली बात। दूसरी बात, अगर आपका टेम्परेचर लो हो गया, क्या हो गया, अगर आपका टेम्परेचर लो हो गया तो क्या हो जाएगा, तो स्प्लिटिंग हो जाएगी, यानी कि जो फ्रूट है वो स्प्लिट हो जाएगा, यानी कि क्रैक हो जाएगा, फट जाएगा। ठीक है, बोलो बात समझ में आई? ठीक है, तो जो ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए है कल्टीवेशन के लिए वो आपको चाहिए होगा 15 से 21 डिग्री सेंटीग्रेड। इसको आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन जो बनेगा आपका यहां से बनेगा। बोलो बात समझ में आई बच्चे? आगे चलें, ठीक है, आगे चलते हैं और देखते हैं, बात करते हैं अब सॉइल की। तो जो Fig है आपका वो कई सारी सॉइल्स में ग्रो करता है, इसके लिए बहुत ज़्यादा कोई अच्छी सॉइल की नीड नहीं होती है। It can be grow on a wide range of soil but deep and clay loams are the best suited. कह रहा है डीप सॉइल यानी कि जिसमें कोई हार्ड पैन ना हो, उसके साथ साथ ये कह रहा है कि कैसी आपकी जो लोम है वो भी कैसी होनी चाहिए, लोम सॉइल कैसी होनी चाहिए आपकी, बेस्ट होनी चाहिए, यानी कि सुटेबल होनी चाहिए। कह रहा well drained alluvial clay loams और medium black soil are also good for fig cultivation. कह रहा है कि loam soil, medium loam soil और आपका ब्लैक सॉइल भी कैसी होती है, अच्छी होती है ग्रोथ के लिए। इतनी बात समझ में आई बच्चों? बात समझ में आई? चलिए फिर कह रहा है the fig is one of the most drought tolerant crop. कह रहा है कि ये वाली जो क्रॉप है यानी कि जो अंजीर है आपका या जो Fig है कैसा होता है, ड्रॉट टॉलरेंट क्रॉप है। अगर बारिश की कमी होगी, पानी की कमी होगी तो क्या होगा, तब भी ये अच्छे से ग्रो करेगा। ठीक है, आगे चलते हैं। कह रहा है it can tolerate sulphate and chloride salt. अगर आपकी सॉइल में क्या है, सल्फेट है या आपके क्लोराइड आयंस हैं तो भी क्या करेगा, तो भी ये उनको टॉलरेट कर सकता है। उसके बाद कह रहा है soil having a high lime content produce fruit for better क्वालिटी। देखो अगर लाइम अधिक है, क्या अगर लाइम अधिक है, ठीक है, तो क्या होगा, आपका जो फ्रूट है उसकी जो क्वालिटी है कैसी होगी, वो इम्प्रूव होगी, ठीक है। उसके साथ साथ कह रहा है और किसके लिए, जब आप सुटेबल होगा किसके लिए, जब आप फ्रूट को सुखाएंगे, यानी कि ड्राई पर्पस के सुखाने के पर्पस से आप फ्रूट को ग्रो करा रहे हैं, तब उसकी क्वालिटी क्या होगी, तब उसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होगी। किसकी वजह से, लाइम की वजह से। उसके बाद कह रहा है but even a small amount of sodium carbonate in soil is injurious to fig. ये चीज आप ध्यान रखेंगे, अगर आपकी सॉइल में सोडियम कार्बोनेट की अधिकता है, किसकी, अगर आपकी सॉइल में सोडियम कार्बोनेट की अधिकता है तो क्या समस्या होगी, तो ये आपकी जो सॉइल है उसमें क्या करेगा, इंजूरियस टू Fig, यानी कि इंजरी क्रिएट करेगा Fig के लिए। बोलो इतनी बात समझ में आई बच्चों, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि आगे क्या कह रहा है, ठीक है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो यहाँ से अब शुरू होने वाली हैं, ठीक है। अभी तक तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, लेकिन अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ से होने वाला है। कह रहा है टाइप्स एंड कल्टीवर्स, क्या टाइप्स एंड कल्टीवर्स, ठीक है। The figs are classified into four types, ठीक है, based on the nature of flowers and the method of pollination, ठीक है। चार टाइप के होते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे कितने, सिर्फ उतने टाइप जो आपके इंपॉर्टेंट हैं और जितने आपके क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। हमें सारे टाइप्स पढ़ने की नीड नहीं है क्योंकि वहां से क्वेश्चंस आपके नहीं बनते हैं। सिर्फ जहां से क्वेश्चंस बनते हैं हम वो टाइप आपके पढ़ेंगे, वो टाइप आपके साथ डिस्कस करेंगे। सबसे पहला टाइप होता है जिसको बोलते हैं कॉमन Fig. क्या बोलते हैं, कॉमन Fig आपका बोलते हैं, ठीक है। कॉमन Fig कह रहा है the flowers are pistillate, fruit develop by parthenocarpy. कह रहा है कि फ्लावर्स जो होते हैं वो पिस्टिलेट होते हैं और जो फ्रूट का डेवलपमेंट होता है कैसा होता है, वो फ्रूट का डेवलपमेंट पार्थेनोकार्पिली होता है, यानी कि पार्थेनोकार्पिक जो फ्रूट्स हैं वो आपके होते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। उसके बाद कह रहा है without the stimulation of pollination and fertilization, ठीक है, Kadota, Mission, Adriatic, Brown Turkey, Clisset and Conadria are the some cultivars of this type, ठीक है। जो ये मैं आपको बता रहा हूं यहाँ पे, ये सारी इसकी वैरायटी है। कौन सी, कडोटा, ठीक है, उसके बाद लिखा है कडोटा मिशन, ठीक है, उसके बाद एड्रियाटिक, ब्राउन टर्की, क्लीसेट, सी, ठीक है, और उसके बाद Canardia and some cultivars of this type. इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट कल्टीवर है जिसको बोलते हैं पूना Fig. क्या बोलते हैं? पूना कल्टीवर है। कह रहा है Poona is one of the most important commercially grown fig. ठीक है, कौन सा? पूना Fig जो है आपने नाम जरूर सुना होगा, भले ही आपको मालूम ना हो कि वो किस Fig की कैटेगरी में आता है, तो वो कॉमन Fig की कैटेगरी में आता है। ठीक है बच्चों, और किसमें? पूना Fig क्या है, सबसे ज़्यादा कॉमर्शियली ग्रो कराया जाता है। तो अब इस बात को आप ध्यान रखेंगे कि जो कॉमन Fig है उसकी कौन-कौन सी वैरायटी है, ठीक है, और सबसे इम्पॉर्टेंट वैरायटी कौन सी आपकी होती है। पूना Fig जो आपका है इसको आप यहाँ से ध्यान रखेंगे, ये बहुत पूछा जाता है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस आपके काफ़ी सारे बनते हैं। बोलो इतनी बात समझ में आई बच्चों? बात समझ में आई? चलिए अब आगे चलते हैं, आगे देखते हैं दूसरे टाइप के बारे में कि जो दूसरा टाइप है, ठीक है, दूसरा जो टाइप है इसी में और आगे चलते हैं। ठीक है, क्या चलते हैं, इसी में और आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि आगे क्या है। कह रहा है introduction and evolution of exotic figs. कह रहा है introduction and evolution of exotic figs, ठीक है, फ्रॉम कैलिफोर्निया एट IIHR। ठीक है, कहां से जो आपके एग्जॉटिक Fig थे कहां से आए थे? वो आपके आए थे कैलिफोर्निया से। कहां पे? IIHR जो आपका बेंगलोर में है, हेसरघट्टा बेंगलोर में है, वहां पे आपके आए थे। कितने? वहां पे आपके आए थे। बोलो ये चीज समझ में आई बच्चों? ठीक है, बात समझ में आई? नहीं समझ में आई लगता आपके। ठीक है, उसके बाद reveals that varieties like Dean, Conardia and Excel have superior fruit, यहाँ पे एस गायब हो गया है, ठीक है, superior fruit and plants characters. इसमें से कौन कौन सी वैरायटी, इसमें से जो वैरायटी है आपकी कौन कौन सी, जो वैरायटी है आपकी डीन, कोनार्डिया और एक्सेल, ये आपकी कैसी है, सुपीरियर वैरायटी है किसमें, आपके फ्रूट की क्वालिटी में और प्लांट्स के कैरेक्टर्स में। ठीक है, किसमें, फ्रूट की क्वालिटी में और प्लांट्स के कैरेक्टर में कैसी है आपकी superior. These new varieties when grown on brown Turkey root stock through chip budding hold great promise for exploiting marginal lands in arid and semi arid region. कह रहा है कि ये जो वैरायटी है, ठीक है, ये सब कैसी वैरायटी है, ये सब एग्जॉटिक वैरायटी हैं जो कहाँ से आई थी, कैलिफोर्निया से आई थी IIHR में। उन वैरायटीज को अगर हम चिप बडिंग से, चिप बडिंग के माध्यम से किस पे ग्रो कराते हैं, अगर ब्राउन टर्की, ब्राउन टर्की आपका रूट स्टॉक है, यहां से आपके दो क्वेश्चन बनते हैं। पहला कि एग्जॉटिक वैरायटी कौन सी है, ब्राउन टर्की क्या है, तो आप बताओगे ब्राउन टर्की रूट स्टॉक है किसका, रूट स्टॉक है किसका, ये आप बताओगे Fig का रूट स्टॉक है। यहां से आपसे क्वेश्चन एक ये बनेगा।
बोलो बात समझ में आई बच्चों? ठीक है, बात समझ में आई कि नहीं आई? <clears throat> चलिए, और चिप बडिंग से जब ग्रो कराएंगे, रूट स्टॉक पे प्रोपोगेट करेंगे तो क्या होगा, तो जो आपकी एक्सप्लॉइटिंग या मार्जिनल लैंड्स हैं उन पे भी क्या होगा, उन पे भी ये अच्छे से ग्रो करेगा। ठीक है, बोलो बात समझ में आई? चलिए इतनी बात समझ में आ गई। अब आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं दूसरे नंबर, दूसरी टाइप की। ठीक है, दूसरे टाइप की बात करते हैं। एक होता है कैप्रीफिग। क्या होता है? कैप्रीफिग। कह रहा है this type has short style pistillate and functional staminate flowers. Most caprifigs are not edible but are grown because they are harbour a small wasp, ठीक है, जिसको बोलते हैं ब्लास्टोफेगा सेंस। ब्लास्टोफेगा सेंस क्या कहते हैं? ब्लास्टोफेगा सेंस। ठीक है, देखो जो आपको आपने पढ़ा होगा कि कैप्रीफिकेशन, क्या कैप्रीफिकेशन, अगर आपने मेरी पिछली वाली क्लास देखी होगी ओपीएससी वाली जिसमें मैंने Fig पढ़ाया था, उसमें मैंने कैप्रीफिकेशन की प्रोसेस को पूरा इमेज के माध्यम से समझाया था। ठीक है, तो कैप्रीफिकेशन किसमें होता है? इसी कैप्रीफिग में होता है। किसमें? कैप्रीफिग में होता है, ना कि कॉमन Fig में या किसी और Fig में। ठीक है, तो कैप्रीफिकेशन में क्या होता है कि जो आपका फ्रूट होता है, फ्रूट के अंदर फ्लावर होता है। ठीक है, फ्रूट के अंदर फ्लावर होता है, तो उसी के अंदर एक Fig वैस्प रहती है जिसको ब्लास्टोफेगा सेंस कहते हैं। ये Fig वैस्प क्या करती है? यही इसमें पॉलिनेशन का काम करती है। किसका? यही इसमें पॉलिनेशन का काम करती है, यानी कि एक तरीके से पॉलिनेटिंग एजेंट आपकी होती है। Which is necessary for pollination and fruit set in other types like Smyrna fig by transferring the pollen grains from caprifig. कह रहा है कि जो कैप्रीफिग के कैप्रीफिग के फ्रूट में जो Fig वैस्प रहती है, ये Fig वैस्प क्या करती है, यहाँ से पॉलन को इकट्ठा करके अपने साथ ले जाती है और किसको, किसमें फर्टिलाइजेशन करवाती है, जो आपका समायरना फ्रिग होता है, कौन सा समायरना फ्रिग Fig जो होता है, उस समायरना Fig के फ्रूट्स को क्या करती है, या उस समायरना Fig के फ्लावर्स को पॉलिनेट कराती है जाके, यानी कि वहां पे फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस कराती है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई बच्चों? बात समझ में आई कि कैप्रीफिग क्यों इंपॉर्टेंट है और इसका महत्व क्यों है, कैप्रीफिकेशन की प्रोसेस किसमें होती है। तो यही जो प्रोसेस है पॉलन को ले जाके और कहाँ तक पहुंचाना, समायरना Fig के फ्लावर तक पहुंचाना और वहां पे उसमें फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस को कंडक्ट करना, ये क्या कहलाता है, यही आपका कैप्रीफिकेशन कहलाता है। ठीक है, और ये कैप्रीफिकेशन करता कौन है, तो ये कैप्रीफिकेशन आपका जो Fig वैस्प है जिसका नाम है ब्लास्टोफेगा सेंस, ठीक है, ब्लास्टोफेगा सेंस, ये आपका क्या कहता है, ठीक है, ये आपका काम करता है एक पॉलिनेटर एजेंट के तौर पर, ठीक है, किसके तौर पर, पॉलिनेटिंग एजेंट के तौर पर एक काम करता है। बोलो बात समझ में आई बच्चे? ठीक है, कमेंट करके बताओ जल्दी से कि बात समझ में आई कि नहीं आई, ठीक है। इसीलिए ये आपका इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। क्या होता है ये, इसीलिए यहाँ से क्वेश्चंस आपके बनते हैं। तीन टाइप मैंने आपको पढ़ा दिए, कॉमन Fig, कैप्री Fig और समाइनरा Fig, ठीक है, समायरना Fig, यही तीन इंपॉर्टेंट हैं, इसीलिए इसका नाम यहाँ पे है, इसीलिए मैंने उसको आगे टॉपिक में नहीं रखा था, ठीक है। बात समझ में आई। अब बात करते हैं प्रोपोगेशन की। किसकी? प्रोपोगेशन की। बोलो बात समझ में आई? किसकी बात करते हैं? बात करते हैं प्रोपोगेशन की, ठीक है। It can be propagated by air layering, sealed और पैच बडिंग, ठीक है, एंड साइड ग्राफ्टिंग। फाइकस, ये गलत लिखा है यहाँ पे, यहाँ होना चाहिए फाइकस ग्लोमे, ये बच्चा टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ फाइकस ग्लोमेराटा होगा। क्या होगा? फाइकस ग्लोमेराटा होगा। फाइकस ग्लोमेराटा नाम होता है गूलर का। किसका नाम? सबने नाम सुना होगा गूलर का। गूलर भी किसी की, किसी से बिलोंग करता है, इसी फैमिली का प्लांट है। जो इसका नाम है वो होता है फाइकस ग्लोमेराटा, ठीक है। इस फाइकस ग्लोमेराटा को, ठीक है, ग्लोमेराटा को इस्तेमाल किया जाता है एज ए रूट स्टॉक। कैसे? एज ए रूट स्टॉक इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है बच्चे, बात समझ में आई। Root stock offers a resistant to root knot nematode. क्या फाइकस ग्लोमेराटा जो रूट स्टॉक होता है वो क्या करता है? वो आपका एक तरीके से काम करता है किसके लिए? रूट नॉट निमेटोड के रेसिस्टेंट के तौर पर काम करता है। इतनी बात समझ में आई बच्चों? ठीक है, चलिए इतनी बात समझ में आपको आ गई। उसके बाद बात करते हैं spacing of five to seven metre. कह रहा है कि spacing of five to seven metre recommended depending upon the fertility status of the soil for maximum yield. जो स्पेसिंग है वो कितनी रहती है? वो आपकी पाँच से सात मीटर तक रहती है। कितनी? पाँच से सात मीटर तक रहती है। किसके हिसाब से आपकी रहती है? किसके हिसाब से? डिपेंडिंग अपॉन the soil के स्टेटस के हिसाब से, यानी कि जो आपकी मृदा है वो मृदा कैसी है उसके हिसाब से इसकी स्पेसिंग रहती है। कह रहा planting season varies from, planting season कब से कब तक वेरी करता है? Varies from place to place. जैसे कि साउथ इंडिया में अगस्त सितंबर में, वेस्टर्न इंडिया में जून जुलाई और नॉर्थ इंडिया में जनवरी फरवरी में आपका प्लांटिंग सीजन होता है। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आ गया।
इस प्लेस के हिसाब से वेरिएशन हो जाता है। क्यों? जहाँ पे जैसा सीजन होगा उसी हिसाब से वहाँ पे प्लांटिंग करते हैं। ठीक है बच्चे, इतनी बात समझ में आई। चलिए अब चलते हैं आगे। इसमें एक पेस्ट लगता है, क्या लगता है? इसमें एक पेस्ट लगता है। कौन सा पेस्ट लगता है आप खुद ही देख लो, ठीक है। Fig फ्लाई लगती है, कौन सी? Fig फ्लाई लगती है। नाम बड़ा अजीब गरीब दिख रहा होगा आपको, ठीक है। क्या नाम लिखा है? लॉन्चिया एरिस्टेला। क्या लिखा है? लॉन्चिया एरिस्टेला लगता है। If if wanted these pest can be controlled by spraying endosulfan, ठीक है, किससे? इंडोसल्फान से इसको कंट्रोल कर सकते हैं। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, बड़ा लेट गुड इवनिंग, ठीक है। चलिए तो क्या कर सकते हैं, इसको इंडोसल्फान से कंट्रोल कर सकते हैं। Safer to Blastophaga specially when the khapri fig are interplanted for pollination. देखो इंडोसल्फान का इस्तेमाल क्यों करते हैं, क्योंकि जो इंडोसल्फान है, मैंने अभी आपको पता पढ़ाया था कि Fig वैस्प जो होता है जिसका नाम होता है ब्लास्टोफेगा, क्या नाम होता है? ब्लास्टोफेगा, जो मैंने आपको बताया था Fig वैस्प, क्या बताया था? Fig वैस्प मैंने आपको बताया था, ठीक है, जो एक पॉलिनेटिंग एजेंट का काम करता है, वो ना मरे, क्या वो ना मरे, इसकी वजह से हम इंडोसल्फान का यूज करते हैं, नहीं तो हम किसी और इंसेक्टिसाइड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ताकि फिर अगर Fig वैस्प मर जाएगा तो क्या होगा, तो फिर आपका पॉलिनेशन नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से आपकी जो यील्ड है वो कम हो जाएगी। तो इसको Fig फ्लाई को कंट्रोल करने के लिए आपको इंडोसल्फान का यूज करना है, क्योंकि ये सेफ होता है किसके लिए, ये आपका सेफ है ब्लास्टोफेगा के लिए, ठीक है। इतनी बात समझ में आई बच्चे। चलिए अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट क्रॉप की तरफ, जो है हमारी फालसा। कौन सी? फालसा। फालसा दो टाइप का होता है, एक फालसा होता है बुश फालसा, दूसरा होता है ट्री फालसा, ठीक है। अभी तक आपको फालसा सिर्फ एक ही पता होगा कि फालसा एक होता है, लेकिन फालसा कितने होते हैं? दो टाइप के होते हैं। पहला आपको आता है बुश फालसा, दूसरा आपको आता है ट्री फालसा। बुश फालसा है ग्रीविया सब इनइक्वालिस और ट्री फालसा आपका है ग्रीविया एशियाटिका, ठीक है। बिल्कुल सही बात है, शुभम पांडे कह रहे हैं यस सर। चलिए ठीक है, हाँ तो क्या होता है, बुश फालसा, ग्रीविया सब इनइक्वालिस, और जो ट्री फालसा होता है वो है ग्रीविया एशियाटिका, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। चलिए फैमिली टिलिएसी है। फैमिली इतनी बार क्वेश्चन में पूछी गई है कि फालसा की फैमिली क्या होती है, कि आप जब देखेंगे ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर तब आपको पता चलेगा कि सीधे सीधे फैमिली ही पूछ लेता है। तो आपको याद रखना है कि फालसा की फैमिली टिलिएसी है और ओरिजिन प्लेस जो है इसका वो है इंडिया। कहाँ पे? भारत ही क्या है इसका मूल स्थान है फालसा का। बात समझ में आई बच्चों?
इतनी बात समझ में आई? चलिए बहुत अच्छी बात है अगर बात समझ में आ गई। किसी को कोई डाउट? अगर किसी को कोई डाउट हो तो बताओ भाई, ठीक है। किसी को कोई डाउट? चलिए नहीं कोई डाउट है, ठीक है। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं फ्रूट की। ये देखो आपके फालसा हैं, दिख रहे? हो सकता है कि बहुत से लोगों ने ना भी खाए होंगे, खाए हैं नहीं खाए हैं। ये क्या है? ये है आपका फालसे का प्लांट और उसमें ये लगे क्या? फालसे, ठीक है। खाए हैं कि नहीं खाए? नहीं खाए होंगे। चलिए अब आगे चलते हैं। ये क्या है? फालसा है आपका, फालसा। फालसा का इस्तेमाल करते हैं एज ए फिलर प्लांट। कैसे? एज ए फिलर प्लांट करते हैं, ठीक है। As a filler plant phalsa का इस्तेमाल करते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी जो फ्रूटिंग है वो बहुत जल्दी स्टार्ट होती है और स्पेस भी इसको कम चाहिए होता है, इसीलिए एज ए फिलर प्लांट भी इस्तेमाल करते हैं। बात करते हैं क्लाइमेट की। Phalsa can be grown all over the country except higher altitude. कह रहा है कि फालसा सब जगह ग्रो कर सकता है। कहाँ पे? सब जगह ग्रो कर सकता है, सिर्फ ऊंचाई वाली जगह को छोड़ के, यानी कि हायर एल्टीट्यूड वाली जगह को छोड़ के। It relies distinct winter and summer for best growth, yield and quality. कह रहा है कि विंटर और समर दोनों चाहिए इसके लिए, किसके लिए? ग्रोथ के लिए, अच्छे क्वालिटी के फ्रूट के उत्पादन के लिए। In regions having no winter the plant does not shed leave and produce flower more than once. कह रहा है कि जहां पे सर्दी नहीं पड़ती है वहां पे क्या करते हैं, वहां पे ये डॉर्मेंसी में नहीं जाते हैं। क्या करते हैं? वहां पे ये डॉर्मेंसी में नहीं जाते हैं। Thus the yield poor quality fruits. और जब ये डॉर्मेंसी में नहीं जाते हैं तो क्या करते हैं, जो क्वालिटी फ्रूट्स हैं वो आपके प्रोड्यूस नहीं होते हैं, यानी कि फ्रूट की क्वालिटी क्या हो जाती है, फ्रूट की क्वालिटी डिक्रीज हो जाती है। कह रहा है the full grown plants can tolerate freezing temperature for a short period, the plants can tolerate as high as 45 degree centigrade. कह रहा है प्लांट फ्रीजिंग टेम्परेचर तक टॉलरेट कर सकता है, यानी कि जीरो डिग्री तक भी टॉलरेट कर सकता है, लगभग जीरो डिग्री तक टॉलरेट कर सकता है। और हाई टेम्परेचर कितना टॉलरेट कर सकता है, 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक टॉलरेट कर सकता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई बच्चों, क्या कि जीरो डिग्री तक फ्रीजिंग टेम्परेचर तक टॉलरेट कर सकता है और साथ साथ कितना 45 डिग्री तक भी टॉलरेट कर सकता है। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं सॉइल की। तो कह रहा है phalsa can be grown on a wide variety of soil even on moderately sodic soil.
कह रहा है कि अगर हल्की सोडिक सॉइल है, कैसी, अगर हल्की सोडिक सॉइल है तो भी क्या कर सकता है, तो भी आपका प्लांट वहां पे ग्रो कर सकता है। ठीक है, कहाँ पे, अगर हल्की सोडिक सॉइल है तो भी क्या कर सकता है, तो भी आपका प्लांट आराम से ग्रो कर सकता है। बोलो बात समझ में आई इतनी? ठीक है, बात समझ में आई बच्चे कि सोडिक सॉइल में क्या कर सकता है, ग्रो कर सकता है। It grows well in well drained loamy soil, अगर लोमी सॉइल है तो भी ग्रो कर लेगा। The plant is sensitive to water logging. क्या बच्चा एक चीज ध्यान रखना, कभी-कभी क्वेश्चंस क्या होते हैं, कभी-कभी जो क्वेश्चंस बनते हैं वो सीधे-सीधे ऐसे ही पूछ लेते हैं कि क्या फालसा का प्लांट वाटर लॉगिंग के लिए सेंसिटिव है या नहीं है। ठीक है, मतलब इसका ये तरीका ये नहीं है, इसमें दूसरी तरीके से क्वेश्चंस बना देगा, लिख देगा which plant is sensitive to water logging और चार ऑप्शन दे देगा, उसमें से एक फालसा भी रख देगा। अगर आपने इस तरीके से नहीं पढ़ा है तो फिर आपका क्वेश्चन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, तो फिर आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। Plant is sensitive to water logging which makes is chlorotic, यानी कि जो इसकी पत्तियों का कलर है वो कैसा होने लगता है, येलो होने लगता है। So the soils which have poor sub surface drainage and water logging should not be selected for commercial cultivation of phalsa. तो कह रहा है कि जब ये समस्या होती है तो ऐसी जगहों पे, यानी कि जहां पे वाटर लॉगिंग कंडीशन है वहां पे हम फालसा को ग्रो नहीं करते हैं। ठीक है, बात समझ में आई बच्चे? चलिए उसके बाद कह रहे हैं iron chlorosis is a common problem in calcareous soil. कह रहा है कि जो सॉइल कैलकेरियस है, यानी कि कैलकेरियस सॉइल में किसकी कमी हो जाती है, उसमें आयरन क्लोरोसिस हो जाता है, यानी कि आयरन की कमी हो जाती है। ठीक है, क्या हो जाता है, कैलकेरियस सॉइल में आयरन की कमी हो जाती है। That is sensitive to lime. ठीक है, सेंसिटिव के प्रति ये लाइम होता है। The ideal soil of growing phalsa is the rich loamy type soil is good for phalsa cultivation. ठीक है, इतनी बात समझ में आई बच्चे, बात समझ में आई? चलिए बहुत अच्छी बात है अगर इतनी बात आपके समझ में आ गई। अब आगे चलते हैं, बात करते हैं वैरायटी की। फालसा में बहुत ज़्यादा वैरायटीज नहीं होती हैं। क्या फालसा में बहुत ज़्यादा वैरायटीज नहीं होती हैं? ठीक है, क्या नहीं होती हैं? बहुत ज़्यादा वैरायटीज नहीं होती हैं। ठीक है, आपको मालूम है कि वैरायटीज होती हैं कि नहीं होती हैं? जल्दी से कमेंट करके बताओ, किसी को पता है? देखें, there are no improved variety of phalsa, some local selection, जिसमें से लोकल और सरबती, कौन कौन सी? लोकल और सरबती सबसे पॉपुलर वैरायटी हैं। क्या लोकल और सरबती सबसे पॉपुलर वैरायटी हैं किसके लिए? लोकल और सरबती सबसे पॉपुलर वैरायटी हैं किसके लिए? फालसा के लिए। कौन सी? एक तो हो गई आपकी लोकल, दूसरी हो गई सरबती, ठीक है, चलिए ये दो पॉपुलर वैरायटीज हैं। हाउएवर हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज, जिसको आजकल C C S H A U के नाम से जानते हैं, ठीक है, Hisar has recognise two distinct type, one is tall and another is dwarf. Dwarf type is commonly grown, it is quite productive. C C S H A U ने इसको दो उसमें क्लासी, दो ग्रुप में क्लासीफाई किया है। कौन कौन से दो ग्रुप है? पहला है टाल ग्रुप, दूसरा है आपका ड्वार्फ ग्रुप। ड्वार्फ वाली जो है वो कॉमर्शियली ग्रो की जाती है, क्यों? क्योंकि इट इज़ क्वाइट प्रोडक्टिव का मतलब है कि इनका जो उत्पादन है वो ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से क्या किया जाता है, जिसकी वजह से इनको ग्रो कराया जाता है। ठीक है बच्चे, इतनी बात समझ में आई, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं? किसी को कोई डाउट, डाउट हो तो कमेंट करो फटाक से, जल्दी से कमेंट करके बताओ। किसी को अगर कोई डाउट है जल्दी बताओ बच्चा, जल्दी कमेंट करो। किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई डाउट नहीं? चले आगे बढ़ा जाए। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे बात करते हैं किसकी, बात करते हैं फालसा में प्रोपोगेशन की। ठीक है, किसकी? फालसा में प्रोपोगेशन की बात करते हैं और आगे देखते हैं। ठीक है, कह रहा है phalsa is commercially propagated through seed. कह रहा है कि मोस्टली फालसा सीड से प्रोपोगेट होता है। आपको पता है कि आपको पता है कि फालसा हुआ, पपाया हुआ, किससे प्रोपोगेट होते हैं? आपके सीड से प्रोपोगेट होते हैं। Which is easiest and most commonly used method of propagation. ठीक है, कभी-कभी सीधे-सीधे ये भी क्वेश्चन आता है कि फालसा का प्रोपोगेशन किससे होता है, तो आप बताएंगे सीड से। ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को। प्रोपोगेशन बाय कटिंग, उसमें आता है hardwood cutting and layer is also possible with the help of growth regulator. कह रहा है कि हम हार्डवुड कटिंग से और किससे, लेयरिंग से, हार्डवुड कटिंग से और लेयरिंग से हम दोनों से ही इसका प्रोपोगेशन कर सकते हैं। ठीक है, किससे? हार्डवुड कटिंग से और लेयरिंग से हम दोनों से इसका प्रोपोगेशन कर सकते हैं। Help with the help of growth regulator, यानी कि आईबीए। आईबीए आपको मालूम है क्या है? आईबीए आपको मालूम है एक तरीके से रूटिंग हार्मोन है। क्या है? रूटिंग हार्मोन आपका होता है। ठीक है, कितनी डोज चाहिए? पच्चीस सौ से पच्चीस सौ से तीन हज़ार पीपीएम आपकी डोज सफिशियंट होती है किसके लिए, रूटिंग के लिए, हार्मोन्स के लिए। In layering, air layering and simple layering are most commonly followed. ठीक है, एयर लेयरिंग में लेयरिंग में एयर लेयरिंग और सिंपल लेयरिंग सबसे ज़्यादा यूजफुल होते हैं या सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं किसके लिए, आपके प्रोपोगेशन के लिए। ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ लिखी है पच्चीस सौ से तीन हज़ार पीपीएम। ठीक है, पच्चीस सौ से जब तीन हज़ार पीपीएम लिखी होती है तो ये काफ़ी अमाउंट, बड़ा अमाउंट है एक तरीके से पीपीएम में। तो जब इस तरीके की कोई बड़ी अमाउंट होती है तब क्या करते हैं, तब इसमें क्विक डिप मेथड का इस्तेमाल करते हैं। किसका? क्विक डिप मेथड का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, मतलब कि जो हम कटिंग काट रहे हैं, किसका, जो हम कटिंग काट रहे हैं उस कटिंग को क्या करेंगे, उस कटिंग को हम इसमें, किसमें, उस कटिंग को हम इसमें डिप कराएँगे बहुत थोड़े समय के लिए, यानी कि जैसे पाँच से दस सेकेंड के लिए, पाँच से दस सेकेंड के लिए, किसके लिए, पाँच से दस सेकेंड के लिए हम इसमें डिप कराएँगे। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे कि यहाँ पे क्या करता है काम, यहाँ पे क्विक डिप सिस्टम आपका काम करता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई बच्चे। चलिए आगे चला जाए, आगे चलते हैं, बात करते हैं किसकी, प्लांटिंग की। किसकी बात करते हैं, प्लांटिंग की बात करते हैं। ठीक है, तो कह रहा है Phalsa plant can be planted at a distance of 2.5 to 3 metre from plant to plant and 3 to 4 metre from row to row. कह रहा है कि ढाई से तीन मीटर के बीच में पौधे की दूरी रखते हैं और तीन से चार मीटर रखते हैं किसकी दूरी, तीन से चार मीटर दूरी रखते हैं हम लोग किसकी, हम लोग रखते हैं रो से, रो की दूरी रखते हैं तीन से चार मीटर, ए, कितनी, तीन से चार मीटर। ठीक है, और प्लांट से प्लांट की दूरी जो रखते हैं वो रखते हैं ढाई से, ढाई से तीन मीटर। ठीक है, ढाई से तीन मीटर रखते हैं। ठीक है, Phalsa is well suited for close planting. कह रहा है कि ये क्लोज प्लांटिंग के लिए सबसे ज्यादा फेमस होता है। एक चीज और यहाँ पे आप जान लो कि फालसा का जो इस्तेमाल है वो एक तरीके से फेंसिंग के भी, फेंसिंग में भी इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, किसमें, फेंसिंग में। जब आप किसी ऑर्चर्ड को लगाते हैं तो बाउंड्री पे फालसा हुआ, करौंदा हुआ वगैरह वगैरह जैसे फ्रूट्स भी लगा देते हैं, ताकि क्यों, क्योंकि ये थोड़ा श्रब टाइप के होते हैं, झाड़ी वाले होते हैं, जो बुश वाला होता है उससे क्या होता है कि उससे आपका ये यहाँ पे थोड़ा सा ये प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, इतनी बात समझ में आई। और दूसरी चीज़ कि ये क्लोज प्लांटिंग करने में भी इसको कोई समस्या नहीं होती है, इसीलिए लिखा है Phalsa is well suited for close planting, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग क्लोज प्लांटिंग भी कर सकते हैं। इंक्रीज इन प्लांट्स डेंसिटी में इंक्रीज द यील्ड। कह रहा है कि अगर हम डेंसिटी को इंक्रीज करेंगे, यानी कि प्लांट की डेंसिटी को इंक्रीज करेंगे, यानी कि नंबर ऑफ प्लांट बढ़ाएँगे, तो क्या होगा, तो हमारी जो यील्ड है वो बढ़ जाएगी। क्यों? ऐसा सिर्फ किसमें पॉसिबल है? ऐसा सिर्फ फालसा में पॉसिबल है। बाकी अगर आप प्लांट्स की डेंसिटी बढ़ाएँगे तो आपकी यील्ड क्या होती है, यील्ड आपकी घट जाती है। कह रहा है the plants can be planted at two into two metre apart in square system accommodating two thousand five hundred plants per hectare. ठीक है, अगर हम इसकी डेंसिटी कम कर देंगे और हम इसको दो गुणा दो मीटर पे लगा देंगे, किसमें, स्क्वायर सिस्टम में, तो कितने प्लांट्स एकोमोडेट करेगा, लगभग पच्चीस सौ प्लांट एकोमोडेट करेगा प्रति हेक्टेयर। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। उसके बाद कह रहा प्रूनिंग की बात करा, the desirable height of pruning varies from fifty to hundred centimetre from ground level. जब हम प्रूनिंग करते हैं तो यहाँ से ग्राउंड लेवल से कितना, पचास से सौ सेंटीमीटर हम क्या करते हैं, प्रून करते हैं। ठीक है, the Phalsa plants are rather slow in shedding their leaves in winter. कह रहा है कि फालसा के जो प्लांट्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो थोड़ा स्लो प्रोसेस करते हैं अपनी लीव्स को गिराने के लिए, यानी अपनी लीव्स को सेड करने के लिए। उसके बाद कह रहा है the best time of their pruning is during December January. कब? सबसे बढ़िया जो टाइम है प्रूनिंग का वो है आपका दिसंबर और जनवरी का महीना प्रूनिंग के लिए। आप इसको ध्यान रखेंगे कि फालसा की प्रूनिंग कब होती है, दिसंबर और जनवरी में होती है। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। When the plants have shed their leaves and in all case the operation should be finished well before the start of new growth. कह रहा है कि when the plant shed their leaf, जैसे ही वो अपनी पत्तियाँ गिरा देते हैं, in all case the operation should be finished. Dormancy में जाने के टाइम आपको जो भी ऑपरेशंस करने हैं वो सारे आप कर सकते हैं। उसके बाद नई ग्रोथ से पहले आपको सब कुछ बंद करना होता है, यानी कि जो भी आपको प्रूनिंग करनी है वो नई ग्रोथ से पहले ही आपको कर देनी होती है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं हार्वेस्टिंग की। किसकी? हार्वेस्टिंग की बात करते हैं। कह रहा है the Phalsa begins to bear fruits in the second year. दूसरी साल में क्या होने लगता है, दूसरी साल में फ्रूट्स आपके बियर होने लगते हैं, यानी कि पेड़ में फल दूसरी साल आने लगते हैं। But a commercial crop is usually obtained during third year. कह रहा है कि तीसरे साल, कब? तीसरे साल आपका कॉमर्शियल लेवल पे आपके फ्रूट्स इसमें आने लगते हैं। कहाँ पे? In Punjab Haryana the harvesting season of Phalsa fruit start by the end of May and last till the end of June. कह रहा है कि नॉर्थ इंडिया में मई से लेके लास्ट जून तक हार्वेस्ट होते हैं फ्रूट, और साउथ इंडिया की बात करी जाए तो साउथ इंडिया में मार्च से लेके अप्रैल तक होते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि साउथ इंडिया में गर्मी, सर्दी नहीं पड़ती है, ठीक है, वहाँ का मौसम यहाँ के मौसम से अलग होता है, जिसकी वजह से ये वेरिएशन आपको देखने को मिलता है। चलिए आगे चलते हैं। अब ये था आज का हमारा सेशन। ये आ, आ, टेस्ट बुक, बुक्स और ई बुक्स, ठीक है, जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं अगर वो टेस्ट सीरीज परचेज करना चाहते हैं, जैसे कि अपनी तैयारी को देखना चाहते हैं कि उन्होंने जो पढ़ा है वो वाकई क्वेश्चन के हिसाब से वो तैयार कर पा रहे हैं, क्योंकि टेस्ट सीरीज़ में आपको पूरा कंप्लीट टेस्ट मिलता है। बुक्स परचेज करना चाहते हैं बुक्स कर सकते हैं, ई बुक्स यानी कि जो पीडीएफ वगैरह है नोट्स वो परचेज करना चाहते हैं तो आप सिंपली वाई चार सौ तैंतालीस एड कोड का इस्तेमाल करके आप परचेज कर सकते हैं। S code specially books, e books और आपका ई उसके साथ रहता है। बाकी वाई चार सौ तैंतालीस नॉर्मली है। ए कोड आपका तब लगता है जब आपका ऑफर एक्स्ट्रा चल रहा होता है, यानी कि ठीक है, ये आपका I B P S A F O का बैच है, ठीक है, किसका? I B P S A F O 2022 का कंप्लीट वीडियो कोर्स है, प्री कम मेंस के हिसाब से, किसके? प्री कम मेंस के हिसाब से है। और ये आपका कंप्लीट agriculture foundation कोर्स है। ये स्पेशली उनके लिए है जो बच्चे अभी रिसेंटली में कोई एग्ज़ाम नहीं दे रहे हैं, जैसे कि वो थर्ड ईयर से हैं या लास्ट ईयर हैं, ठीक है, और वो चाहते हैं कि उसके बाद वो तैयारी अपनी शुरू करेंगे, तो उन सारे उन सारे स्टूडेंट्स के लिए ये कंप्लीट फाउंडेशन कोर्सेज आपके हैं, ताकि वो इनको परचेज करके और धीरे-धीरे अपनी तैयारी करते रहें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। सिंपली आप अगर इनको परचेज करना चाहते हैं तो आप वेबसाइट पे जा सकते हैं, ठीक है। वेबसाइट पे जाने के लिए आपको यहाँ पे अड्डा सर्च करना है, ठीक है, अड्डा 247। मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे यूज़ करना है। अगर आपको लगता है कि आप यूट्यूब से सफिशिएंट हैं देन इट इज़ ओके. अगर आपको लगता है कि आपको नीड है तो आप परचेज कर सकते हो। ये डिपेंड करता है आपके ऊपर, ठीक है, कि आपका मन है, आपको लगता है कि आपको चाहिए, आपको ज़रूरत है तो ही आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो आप यूट्यूब पे तो मैं पढ़ा ही रहा हूँ आपको, तो वहाँ पे आप, ठीक है, वहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। चलिए, ठीक है, ये हमारी एग्रीकल्चर, ये अड्डा की वेबसाइट है। यहाँ पे जैसे आप जाएंगे, ये देखिए एग्रीकल्चर आपको लिखा मिलेगा। आप इस पे जैसे सर्च करेंगे ये सारे कोर्सेज हैं। ये है I B P S A F O का आपका, ठीक है, क्या है ये I B P S A F O का है।
एक सेकेंड, ठीक है, ये जैसे आप एग्रीकल्चर, ये देखो लिखा व्यू ऑल एग्रीकल्चर प्रोडक्ट, ये सारे एग्रीकल्चर के आपके कोर्सेज हैं, जिसमें एफएसएसआई की जो तैयारी कर रहे हैं वो ये एफएसएसआई के बैच हैं, ये एफएसआई का सिलेक्शन किट है, ये आपका complete I F O I B P S F O का कोड वो है, और ठीक है, ये आपका राजस्थान जीट का है, ये एग्रीकल्चर का है। उसके साथ साथ ये आपका यहाँ पे महापैक भी है एग्रीकल्चर का, महापैक में आपको सब कुछ मिलता है, ठीक है। अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो सिंपली मैं आपको कोड यूज़ करना बता देता हूँ। यहाँ पे आपको जो प्राइस दिख रहा है वो वो एक तरीके से आफ्टर जैसे ही आप कोड इस्तेमाल करेंगे वो काफ़ी डिक्रीज़ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप कोड यूज़ करेंगे वाई चार सौ तैंतालीस, क्या वाई चार सौ तैंतालीस और ए कोड लगाएंगे, और जैसे ही आप अप्लाई करेंगे देखेंगे आप यहाँ पे 80% ऑफ हो गया है, और जो प्राइस है वो थ्री ट्रिपल नाइन का आपका हो जाता है, ठीक है। ये एक जेन्युइन प्राइस है, आप अगर चाहते हैं तो आप परचेज कर सकते हैं। तो फिर कल मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।